बिहार में दो साल के बीएड में नामांकन के लिए सोमवार को दूसरी चयन की सूची जारी कर दी गई है, जिसके बाद आज यानी मंगलवार से नामांकन की प्रक्रिया शुरू कर दी जाएगी। बता दें कि पहली सूची के आधार पर नामांकन के बाद राज्य भर के विभिन्न विश्वविद्यालयों के अंतर्गत संचालित बीएड संस्थानों में खाली सीटों पर अभ्यर्थियों की ओर से चयनित संस्थान मेधा और आरक्षण रोस्टर के आधार पर संस्थानों का आवंटन करते हुए ये सूची जारी कर दी गई है। बता दें कि नोडल पदाधिकारी प्रोफेसर अशोक कुमार मेहता ने बताया है कि खाली बची कुल 20,550 सीटों पर नामांकन के लिए कैंडिडेट को आधिकारिक वेबसाइट पर लॉगिन कर आवंटित संस्थान को स्वीकार कर 30 मई से 10 जून तक तीन हजार रुपये आंशिक शुल्क जमा करना होगा, जिसके बाद वो प्रमाण पत्रों का सत्यापन कर अनवांटित संस्थान में एडमिशन ले सकेंगे। आपको जानकारी दे दें कि दूसरी चयन सूची के आधार पर एडमिशन 30 मई से 12 जून तक लिए जाएंगे। एडमिशन में कैंडिडेट को किसी भी प्रकार की परेशानी होने पर वो कार्यालय अवधि में हेल्पलाइन नंबर पर कॉल कर सकते हैं।
आपकी फिटनेस का राज क्या है?
एशवेल रस ये एक ही बॉटल में है। Stress, weakness, acidity, obesity, hair fall, skin की हर परेशानियों का एक ही हल, Ashwell life, diabetes free life.
Helpline number है seven three one four six two nine eight four two और एक और नंबर है जिस पर भी आप फ़ोन कर सकते हैं, वो है nine four three one zero four one six nine four पर संपर्क कर सकते हैं। राज्य भर के कुल 14 विश्वविद्यालय के 343 बीएड संस्थानों की सैंतीस हजार चार सौ पचास सीटों पर नामांकन के लिए परीक्षा दी गई थी। बता दें कि बिहार में दो साल के बीएड में नामांकन के लिए सोमवार को दूसरी चयन जारी कर दी गई है, जिसके बाद आज यानी मंगलवार से नामांकन की प्रक्रिया शुरू होनी है। बता दें कि पहली सूची के आधार पर नामांकन के बाद राज्य भर के विभिन्न विश्वविद्यालय के अंतर्गत संचालित बीएड संस्थानों में खाली सीटों पर अभ्यर्थियों की ओर से चयनित संस्थान मेधा और आरक्षण रोस्टर के आधार पर संस्थानों का आवंटन करते हुए ये सूची जारी कर दी गई है। आपको बता दें कि नोडल पदाधिकारी प्रोफेसर अशोक कुमार मेहता ने बताया कि खाली बची कुल 20,550 सीटों पर नामांकन के लिए कैंडिडेट को आधिकारिक वेबसाइट पर लॉगिन कर कर आवंटित संस्थान को स्वीकार करके 30 मई से 10 जून तक तीन हजार रुपये आंशिक शुल्क जमा करना होगा, जिसके बाद वो प्रमाण पत्रों का सत्यापन कर आवंटित संस्थान में एडमिशन ले सकेंगे। आपको जानकारी दें कि दूसरी चयन सूची के आधार पर एडमिशन 30 मई से 12 जून तक लिए जाएंगे। एडमिशन में कैंडिडेट को किसी भी प्रकार की परेशानी होने पर वो कार्यालय अवधि पर हेल्पलाइन नंबर पर कॉल कर सकते हैं और संपर्क कर सकते हैं। बता दें कि राज्य भर के कुल 14 विश्वविद्यालय के 343 बीएड संस्थानों की सैंतीस हजार चार सौ पचास सीटों पर नामांकन के लिए परीक्षा ली गई है।